हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में और आज हम शुरू कर रहे थे कुक ब्रांड की एक और बेहतरीन कॉमिक्स जिसका नाम है Karu ka khazana। इसका पहला पेज आप देख सकते हैं दोस्तों, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। एक रात कुक ब्रांड इंस्पेक्टर पटाखा सिंह द्वारा दी गई दावत में तगड़ी दावत उड़ाकर अपनी कारमाती बाबा आदम के जमाने की फटफटिया पर अकेले ही वापस लौट रहा था, क्योंकि आजकल मोटू का हाजमा ठीक नहीं चल रहा था। काफी रात हो गई, लगता है घर पहुंचते पहुंचते एक बज जाएगा। एक खंडहर के निकट से गुजरते समय दूर किसी घड़ियाल ने बा, बारह बजने की सूचना दी। टन टन टन, ओह भूतिया टाइम हो गया। सुना है इस समय भूत अपने ठिकाने से निकलकर सड़कों पर आ जाते हैं। और तभी एक तेज चीख ने रात में छाए सन्नाटे और वीराने को भंग कर दिया। बचाओ! हैं, यह तो किसी स्त्री की चीख मालूम पड़ती है और वो किसी खतरे में है। बॉन्ड ने तुरंत अपनी मोटरसाइकिल को ब्रेक लगाया और अंधकार में आंखें फाड़ फाड़ कर देखा। चीख एक बार फिर उभरी, उभरी, साथ ही कई दौड़ते कदमों की आवाज भी उसके कानों में पड़ी, लेकिन कोई दिखाई नहीं दिया। खट खट खट, आवाज तो खंडहरों की दिशा से आ रही है, परंतु दिखाई कोई नहीं दे रहा। मोटरसाइकिल की हेडलाइट की रोशनी उसी तरफ करता हूँ। मोटरसाइकिल का रुख जैसे ही उसने खंडहर की दिशा में की है, बचाओ! ओह, शायद वे लोग उस लड़की की इज्जत लूटने के चक्कर में हैं। अभी मजा चखाता हूँ उन बदमाशों को। तभी लड़की दौड़ती हुई उसके निकट पहुंच गई, किंतु बॉन्ड के चेहरे पर निगाह पड़ते ही वह बुरी तरह चौंक उठी। ओह प्रियतम कारू, तुम? प्रियतम कारू, यह किस चिड़िया के छक्के का नाम है? यह किस चिड़ी के छक्के का नाम है देवी? तुम्हारा ही है मेरे प्रियतम। तुम्हें गलतफहमी हुई है देवी, मेरा नाम तुम्हारा प्रियतम कारू नहीं बल्कि कुकबरान चेला ऑफ जेम्स बॉन्ड और दूसरे शब्दों में अनोखे लाल है। मुझे कोई गलतफहमी नहीं हुई है प्रियतम, तुम मेरे कारू ही हो और मैं तुम्हारी शिखा। हमारा तुम्हारा तो जन्मों जन्मांतर का रिश्ता है। यह लड़की या तो खुद पागल है या मुझे पागल बना रही है। तभी ए कागजी पहलवान, इस लड़की को छोड़कर एक तरफ हट जाओ, वरना हम तुम्हारी हड्डियां पसली एक कर देंगे। नहीं नहीं प्रियतमा, मुझे अकेला छोड़कर हरगिज मत जाना। यह लोग मेरी इज्जत लूटना चाहते हैं। क्या कहा, इज्जत लूटना चाहते हैं? यानी इतना गंदा काम, छी छी। क्यों बे लफंगे, इतना गंदा काम करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? भला तुम तुम जैसे शरीफ आदमियों को किसी की इज्जत लूटने की क्या शोभा देता है? क्यों देवी जी, क्या मैंने गलत कहा? बिल्कुल नहीं मेरे प्रिय प्रियतम, इन लोगों से तुम मेरी इज्जत बचाओ। जरूर बचाऊंगा। ए मिस्टर, यदि तुम लोग अपनी बहन को, अरे रे, मेरा मतलब है अपना भला चाहते हो तो चुपचाप यहाँ से चले जाओ, वरना वरना तू क्या कर लेगा?
वरना वरना, ओह, मैं खुद यहाँ से चुपचाप चला जाऊँगा। क्यों मैं अब जाऊँ यहाँ से? नहीं नहीं प्रियतमा, तुम मुझे इस तरह मझधार में छोड़कर मत जाओ। एक तो तुम वर्षों के इंतज़ार के बाद मुझे मिले हो और फिर मुझे इन शैतानों के हवाले करके जा रहे हो। यह हवस के कुत्ते ना केवल मेरी इज़्ज़त तार तार कर देंगे, बल्कि मुझे जान से मार देंगे। लेकिन मैं तो तुम्हें जानता तक नहीं देवी, फिर तुम मुझे बार बार प्रियतम क्यों कह रही हो? आखिर कौन हो तुम? मैं कौन हूँ और तुम कौन हो, यह मैं तुम्हें बाद में बताऊँगी। पहले तुम इन लोगों से मेरा पिंड छुड़वाओ प्रियतम। चलो ऐसा ही सही। ए लफंगो, तुम लोग अभी तक यहीं खड़े हो? जानते नहीं मैं कौन हूँ? मैं एशिया सम्राट जासूस कुकबरान चेला ऑफ़ जेम्स बॉन्ड हूँ। यदि अपनी खैरियत चाहते हो तो तुम यहाँ से भाग जाओ। शेरू, यह गीदड़ ऐसे नहीं मानने वाला, जरा निकाल तो अपना चाकू। तुरंत ही भाग जा बे छोरे, वरना मैं तेरा पेट तरबूज की तरह चीर कर रख दूँगा। अच्छा तो ये बात है, मुझे सब्ज़ी काटने वाले चाकू निकाल निकाल कर डराता है। ले देख मेरा भी ब्रूसली वाला ब्रांड। कड़ाक, ओह। कुकबरान ने मार्शल आर्ट दिखाया। साय, उफ, कड़ाक, आई, याहू, पटाक, हाय मर गया, कड़ाक। यह आर्ट मैंने अपने दूसरे गुरु कुंगफू मास्टर ब्रूसली से से सपने में सीखी है बेटे। तड़ाक, ओह, सड़ाक, उफ, मैं तुम सबकी हड्डियाँ पसलियाँ एक कर दूँगा, फटाक। चंद सेकंड में ही बदमाशों के हौसले पस्त हो गए और भागो, शैतान का नहीं हमारा बाप है, भाग ही लो। यह साला तो शैतान का बाप मालूम होता है। शैतान का नहीं हमारा बाप है, भाग लो। अरे ठहर झाड़ू के तिनको, भागकर कहाँ जाते हो? अभी मैं तुम्हें इकट्ठा करता हूँ, बिल्कुल मत रुकना। बिल्कुल नहीं रुकेंगे। और पलक झपकते ही वे तीनों अंधेरे में खो गए। भाग गए साले बुजदिल कहीं के, बड़े आए थे इज़्ज़त लूटने वाले। क्यों देवी, अब तो ठीक है ना? ओह, तुम कितने ग्रेट हो प्रियतम, बिल्कुल पहले की तरह ही बहादुर हो, जरा भी नहीं बदले। अरे बाप रे, ए ए दूर हटो, मुझे बुखार लग आने लगा है। बड़ी मुश्किल से बॉन्ड ने युवती को दूर किया। हाँ अब ठीक है, अब बोलो तुम कौन हो और यह बदमाश तुम्हारे पीछे कहाँ से लगे गए और मैं तुम्हारा प्रियतम कब से बन गया? मैं तुम्हारे सारे प्रश्नों का उत्तर दूँगी, बस पहले मुझे मेरे घर पहुँचा दो। ज़रूर पहुँचाऊँगा, कहाँ है तुम्हारा घर? वे उस खंडहर के पीछे। ठीक है, आओ मेरी गाड़ी पर बैठो। बॉन्ड उसे अपनी फटफटिया पर बैठाकर खंडहर की ओर चल पड़ा। कम से कम इस बीच इतना तो बता दो कि तुम्हारा नाम क्या है और इतनी रात गए तुम कहाँ से आ रही हो? बताया ना, मैं तुम्हारी शिखा हूँ। मैं नाइट शो देखकर घर वापस लौट रही थी। मुझे कोई सवारी नहीं मिली तो मैंने उन लोगों से लिफ्ट मांगी। प्लीज़ मुझे मेरे घर तक छोड़ दो। ज़रूर, आओ भीतर बैठो। लेकिन उस वीराने खंडहर तक पहुँचते ही उनकी नीयत बदल गई और वे मेरी इज़्ज़त लूटने की कोशिश करने लगे। लेकिन यह तो अच्छा हुआ प्रियतम कि तुम समय पर पहुँच गए और मेरी इज़्ज़त बच गई।
फिर वही प्रियतम। देवी, अब यह प्रियतम का चक्कर भी बता दो, वरना मैं पागल हो जाऊँगा। बस मेरा घर पास ही है, वहाँ पहुंचकर मैं तुम्हें अपने और तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दूँगी। अजीब लड़की है, कहीं यह भूत प्रेत की बहन तो नहीं है? भूत प्रेत का ध्यान आते ही कुकबरान बुरी तरह से बौखला उठा और मोटरसाइकिल कुछ क्षण के लिए बेकाबू हो गई। अरे बाप रे, अब क्या, अब गया काम से। और लाख ब्रेक लगने के बावजूद मोटरसाइकिल खंडहर की एक पुरानी दीवार से जा टकराई। धड़ाम। लेकिन ईश्वर की कृपा की मोटरसाइकिल के साथ साथ उसे भी कोई क्षति नहीं पहुँची। शुक्र है बाल बाल बच गया। बॉन्ड धूल झाड़ता हुआ उठ खड़ा हुआ। मैं तो ठीक हूँ देवी, लेकिन तुम कैसी हो? हैं, यह देवी कहाँ नदारत हो गई? देवी जी कहाँ हो तुम, ज़िंदा हो या मर गई? कम से कम ये हाँ या ना में तो जवाब दे दो। बॉन्ड ने आसपास उस युवती को लाख खोजा, परंतु वह रोशनी में अंधकार की तरह ही खो गई। ज़रूर वह भूत प्रेत ही रही होगी, वरना इतनी जल्दी कहाँ जा सकती है। अरे हाँ, उसने कहा था कि खंडहर के पीछे उसका घर है, जरा उधर भी एक बार देख लेना चाहिए। मोटरसाइकिल स्टार्ट कर बॉन्ड खंडहर के पीछे पहुँच गया। अरे यहाँ तो सपाट मैदान है, एक भी मकान या झोपड़ी तक नहीं। अब कोई संदेह नहीं कि वह कोई प्रेतनी ही होगी, वैसे भी उनका घूमने का यही समय होता है। अगले ही पल उसने मोटरसाइकिल मोड़कर वापस दौड़ा दी। चल बेटा कुकबरान, यदि जान अपनी जान की खैर चाहता है तो मोटरसाइकिल लेकर भाग ले यहाँ से। रात के दो बजे वह घर पहुँचा। उसके मम्मी डैडी कई दिन से घर पर नहीं थे, इसीलिए घर का दरवाज़ा मोटू खोला। अबे आँखें फाड़ फाड़ कर मुझे क्या देख रहा है, गेट बंद कर और जा, आ जा कमरे में। बॉन्ड ने मोटरसाइकिल गैरेज में खड़ी की और जब मोटू गेट बंद करके कमरे में पहुँचा तब तक बॉन्ड कपड़े जूते समेत बिस्तर में समा चुका था। कमाल के आदमी है बॉन्ड भैया, कपड़े बदलने तक की जरूरत नहीं समझती समझी खर खर। फिर मोटू ने बॉन्ड के जूते उतारे और बत्ती बंद करके खुद भी अपने बिस्तर पर लेट गया। सुबह बॉन्ड की आँखें तभी खुली जब मोटू ने उसे चाय के लिए जगाया। अबे मोटे बैगन, इतनी जल्दी क्यों जगा दिया? जल्दी नहीं जगाया बॉन्ड भैया, पूरे दस बज चुके हैं। लो आराम से चाय पियो, फिर यह बताओ कि रात तुम इतने बौखलाए हुए क्यों थे? ओह वो क्या हु क्या तुम डर से डर से क्यों गए? अबे यार बात ही ऐसी है, रात की बात याद करते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मुझे भी बताओ ना आखिर बात क्या हुई? कल रात मेरा एक प्रेतनी से सामना हो गया। क्या? प्रेतनी का नाम सुनकर मोटू के भी रोंगटे खड़े हो गए। क्या तुम सच कह रहे हो बॉन्ड भैया? क्या सचमुच तुम्हारी मुलाकात किसी प्रेतनी से हुई थी? अबे तोंदू, तो क्या मैं तुम्हें झूठ बोल बोलता नजर आ रहा हूँ? अब यह तो यह तो गनीमत समझो कि तेरा गुरु ज़िंदा बच गया और सही सलामत घर पहुँच गया, वरना इस समय तू मेरी लाश पर आँसू बहा रहा होता। फिर बॉन्ड ने मोटू को सारी आप बीती कह सुनाई। कुछ कुछ, सब कुछ सुनकर, सचमुच बॉन्ड भैया, तुमने तो बहुत भयानक कहानी सुनाई और मुझे सुबह ही सुबह ही डरा दिया। अबे उल्लू की दुम, यह कहानी नहीं बल्कि हकीकत है। अब चल फुट यहाँ से और फटाफट नाश्ता तैयार कर ले, तब तक मैं नहा लेता हूँ, उसके बाद हम ऑफ़िस चलेंगे, कहकर बॉन्ड ने चाय खत्म किया और बाथरूम में घुस गया। जब तक वह नहा धोआ कर तैयार हुआ, मोटू ने नाश्ता तैयार कर मेज पर सजा दिया। दोनों नाश्ता करने लगे। क्या सचमुच बॉन्ड भैया ने मुझे सच्ची बात बताई थी या वाकई भूत प्रेत होते हैं? क्या वाकई भूत प्रेत होते हैं? क्या वह वास्तव में ही कोई प्रेतनी थी? नाश्ता करने के बाद दोनों ने घर को ताला लगाया और फटाफट फट फटफटिया पर सवार होकर ऑफ़िस पहुँच गए। लेकिन ना तो उस दिन ऑफ़िस में कोई क्लाइंट आया और ना ही बॉन्ड का मन ऑफ़िस में लग लगा। यही हाल मोटू का भी था। यदि वो सचमुच कोई प्रेतनी थी तो ज़रूर दोबारा मुझसे मिलने की कोशिश करेगी, क्योंकि वह मुझे अपना वर्षों पुराना प्रीतम बता रही थी। यदि वह प्रेतनी मुझसे टकरा गई होती तो अरे बाप रे, तब मैं क्या करता? तीन दिन बीत गए। इस बीच ना तो कुकबरान के साथ कोई घटना घटी और ना ही वह प्रेतनी दोबारा कुकबरान से मिलने मिली। लेकिन चौथी रात जब कुकबरान पिछली सारी बातें भूलकर मोटू के साथ अपने कमरे में गहरी नींद सोया हुआ था। खर खर। और अचानक किसी चीज़ के गिरने की आवाज़ से बॉन्ड की आँखें खुल गई। खन खन खन, का कौन है? और जब उसने अंधकार में आँखें फाड़कर देखा तो निकट ही एक साया को खड़ा देखकर वह सन्नाटे में आ गया। का कौन है? उसने तुरंत लाइट ऑन की, फिर रोशनी में उसकी दृष्टि जिस पर पड़ी उसे देखकर उसकी रूह फना हो गई। त तुम तुम? हाँ प्रियतम, मैं तुम्हारी शिखा। तीन दिन गुजर गए, तुम मुझसे मिलने नहीं आए, इसीलिए मैं स्वयं तुमसे मिलने चली आई। ओफ, आखिर तुम हो कौन और मेरे पीछे क्यों पड़ी हो? क्या चाहती हो तुम मुझसे? खर खर। मैं तुम्हारी प्रिय शिखा हूँ और तुम मेरे प्रियतम कारू कारू। तुम ज़िंदा हो जबकि मैं मर चुकी हूँ, यानी शिखा की आत्मा तुम्हारे सामने खड़ी है। आ, आत्मा? यह यह तुम क्या कह रही हो? क्या सचमुच तुम कोई आत्मा हो? हाँ मेरे प्रियतम, और जन्म जन्मांतर से तुम्हें पाने के लिए इस दुनिया में भटक रही हूँ, और संयोग से तुम मुझे तीन दिन पहले मिले, इन उन खंडहरों के पास मिल गए जहाँ मैं रहती हूँ। लेकिन उस दिन तो तुम कह रही थी कुछ, लेकिन उस दिन तो तुम कुछ और ही कह रही थी कि तुम फ़िल्म देखकर वह एक कहानी थी ताकि तुम असलियत जानकर डर ना जाओ और मुझे छोड़कर चले ना जाओ। इतने वर्षों बाद तुम्हें पाकर मैं तुम्हें फिर नहीं खोना चाहती। मेरी समझ में तुम्हारी कोई बात नहीं आ रही। तो सुनो, मैं तुम्हें पिछले जन्म की सारी बात बताती हूँ, फिर शायद तुम्हें कुछ याद आ जाए। पिछले जन्म में तुम दमिया दमियतला कबीले के के जो कि विचित्र घाटी में बसा हुआ था राजकुमार थे।
और मुझे बेहद प्रेम करते थे, लेकिन यह सब तुम्हारे पिता को पसंद नहीं था। एक दिन जब हम एकांत में बैठे प्यार भरी बातें कर रहे थे तो तुम्हारे पिता ने हमें देख लिया। अब मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा और उसने मुझे मार दिया। आई बापू, यह तुमने क्या किया बापू? अब मैं भी इसके बगैर नहीं जी सकता। यह तुम क्या कर रहे हो बेटे? और तुमने अपनी कटार निकालकर अपने सीने में घोंप ली। ओह बेटे, यह तुमने क्या किया बेटे? बुहु हु हु। मैं मैंने जो किया अच्छा ही किया पिताजी। मैं शिखा के बिना जीवित नहीं रह सकता था। मैं जा रहा हूँ बापू, परंतु तुम दुखी मत हो बापू। मैं दूसरा जन्म लेकर एक दिन अवश्य तुम्हारे पास लौटूँगा। तुम उस दिन का इंतज़ार करना। मैं इंतज़ार करूँगा बेटे, ज़रूर करूँगा। तुमने तो मरकर इस इस जन्म में दूसरा शरीर धारण कर लिया, लेकिन मेरी आत्मा को शांति नहीं मिली और मैं बिना शरीर के ही वर्षों तक भटक रही हूँ। ओह, अब बताओ, क्या तुम्हें कुछ याद आया? नहीं, मुझे कुछ याद नहीं आया। फिर याद करने की कोशिश करो प्रियतम। तुम्हारे बिना हमें हमेशा हमेशा भटकती रहूँगी। तुम्हारे बिना मैं हमेशा हमेशा भटकती रहूँगी। मुझे कुछ याद नहीं आ रहा, लेकिन तुम चाहती क्या हो? मैं चाहती हूँ कि मुझे भी एक नया शरीर मिल जाए और मैं सशरीर तुम्हारे, तुम्हें दोबारा पा सकूँ। अरे बाप रे! और यह तभी संभव हो सकता है जब तुम सब कुछ याद करके मुझे अपना कहकर शांति प्रदान कर दो। तब मैं नया शरीर धारण कर तुम्हें तुम्हें पा सकती हूँ। परंतु मुझे पिछले पिछले जन्म की बातें इस जन्म में कैसे याद आएगी? इसके लिए तुम्हें मेरे साथ विचित्र घाटी चलना होगा। वहाँ पहुँचते ही तुम्हें सब कुछ याद आ जाएगा। ओह, लेकिन यह विचित्र घाटी कहाँ है और वहाँ तक हम कैसे पहुँचेंगे? यदि तुम वहाँ जाने के लिए तैयार हो जाओ तो यह सब कुछ मुझ पर छोड़ दो। तभी तभी बब्बोन भैया, ओह तुम जाग गए। कौन है यह माता जी? व्हाट? वाह, आप तो का, काफ़ी अच्छी अंग्रेज़ी भी जानती हैं। वर्षों से इस इस सभ्यता में जो भटक रही हूँ, इसीलिए मुझे सारी भाषाएँ आती है। फिर तो सचमुच तुम्हें दोबारा पाकर मुझे बेहद खुशी होगी। मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ। बोलो, कब चलना होगा मुझे? विचित्र घाटी। विचित्र घाटी? अबे घोचू, यह देवी जी वही आत्मा है जो मुझे खंडहरों के पास मिली थी और जिनके बारे में मैंने तुम्हें बताया था। आ, आ, गड़प आ, गड़प आत्मा यानी प्रेतनी गड़प। अगले ही पल मोटू बेहोश होकर बिस्तर पर लुढ़क गया। मोटू मोटू अबे होश अबे मोटू के बच्चे होश में आ। रहने दो डार्लिंग, इसका फ़िलहाल बेहोश रहना ही हमारे लिए ठीक है। क्या? क्योंकि तुम्हें मेरे साथ अकेले ही चलना है, जबकि सारी बात पता चलने पर या तो यह तुम्हें रोकेगा या फिर समय भी तुम्हारे साथ जाने की जिद करेगा और यह हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। ओह।
अब ज़्यादा सोचने के सोचने विचार में सोचने विचारने में समय नष्ट ना करो प्रियतम, और मेरे साथ चलो। क्या इसी समय? हाँ, यही समय हमारी यात्रा के लिए अनुकूल है। हम ठीक हम्म ठीक है, चलो, मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ। मोंटू को बेहोश छोड़कर बॉन्ड फटाफट तैयार हुआ और युक्ति के साथ घर से बाहर निकला। फिर युक्ति के कहने पर वह उसे अपनी फटफटिया पर बिठाकर खंडहरों की ओर चल पड़ा। तुम मुझे खंडहरों की ओर क्यों ले जा रही हो शिखा डार्लिंग? वहीं से हमने विचित्र घाटी का यात्रा आरंभ करनी है। वहाँ हमारा एक पुष्पक विमान उड़ान भरने के लिए तैयार खड़ा होगा। पुष्पक विमान? हाँ, तुम्हारे यहाँ उसे हेलीकॉप्टर कहते हैं क्या? उफ, यह मैं किस भूतिया चक्कर में फंस गया। ज़्यादा मत सोचो डार्लिंग, अब दिमाग को कुछ समय के लिए ढीला छोड़ दो। शीघ्र ही वे खंडहरों के पीछे पहुँच गए, जहाँ एक हेलीकॉप्टर खड़ा था। साथ ही उसके पास तीन हष्ट-पुष्ट व्यक्ति भी खड़े थे। अरे वे लोग कौन हैं? कहीं ये वही तो नहीं जो उस रात तुम्हारी इज़्ज़त लूटने की कोशिश कर रहे थे? बॉन्ड की बात सुनकर युक्ति एक क्षण के लिए सकपका सी गई, लेकिन फिर संभल कर बोली, नहीं नहीं, ये वे नहीं हैं, यह तो मेरी तरह ही आत्मा है जो तुम्हें पाने में मेरी मदद कर रहे हैं। ओह, आपने काफ़ी देर लगा दी मैडम। मदाम। क्या करती, मेरे प्रियतम को कुछ याद नहीं आया। अब मैं इन्हें विचित्र घाटी इनके कबीले ले जा रही हूँ, ताकि वहाँ पहुंचकर इन्हें सब कुछ याद आ सके। यह आपने अच्छा किया मादाम, हम तो पहले से ही आपके यह कह, कह, कह रहे थे कि इन्हें वहीं ले चलिए। चलो, देर आए दुरुस्त आए, चलो अब सब हेलीकॉप्टर में बैठ जाओ। सब हेलीकॉप्टर पर चढ़ने लगे। तभी बॉन्ड बोला, एक मिनट देवी, मैं जरा बाथरूम होकर हेलीकॉप्टर में बैठता हूँ, मुझे जरा डर लग रहा है। ठीक है, हो आओ, लेकिन जल्दी आना। बॉन्ड एक पल के लिए अपनी मोटरसाइकिल के पास पहुँचा और उसमें फिट टूल बॉक्स खोलकर उसमें से एक विशेष वस्तु निकालकर फटाफट अपनी जेब में भरने लगा। शायद इस रिवाल्वर की भी कभी ज़रूरत पड़ जाए। रिवाल्वर समेत सब चीज़ें जेब में रखने के पश्चात वो भी हेलीकॉप्टर पर चढ़ गया और हेलीकॉप्टर उड़ चला। गिर गिर गिर। यह तो विचित्र घाटी कितनी यहाँ से विचित्र घाटी कितनी दूर है? हेलीकॉप्टर से एक घंटे का रास्ता है, यानी हम भारत में ही कहीं हैं। हाँ, लेकिन भारत सरकार को भी उस घाटी के बारे में नहीं मालूम, क्योंकि वह एक बड़े टापू के मध्य बसी हुई है। और लगभग एक घंटे बाद हेलीकॉप्टर एक टापू पर उतरा। चलो नीचे उतरो। हेलीकॉप्टर से उतरने के पश्चात शिखा के इशारे पर एक व्यक्ति ने कुछ कपड़े बॉन्ड की ओर बढ़ा दिए। यह कैसे कपड़े हैं? यह तुम्हारे कबीले यानी कारू के कब, कबीले वासियों के कपड़े हैं। तुम इन्हें पहन लो ताकि बिल्कुल कबीले के राजकुमार कारू लगो। हम भी ड्रेस चेंज करने के साथ साथ मेकअप कर रहे हैं ताकि कबीले का बूढ़ा सरदार जोरो मुझे और मेरे साथियों को न पहचान सके। तुम तो मुझे वहाँ कारू बनाकर ले जा रही हो। यह ठीक है कि कबीले का सरदार तुम्हारे कहने के मुताबिक मुझे अपना बेटा कारू मान लेगा।
क्योंकि मेरी शकल सूरत कद कद बुत उस जन्म में भी कारू से मिलती जुलती है, लेकिन मैं उनसे उनकी भाषा में बात कैसे करूँगा और तुम्हारे बारे में क्या कहूँगा? हमारे बारे में तुम यही कहोगे कि हम तुम्हारे मित्र हैं। इन्हें यह कतई भी पता नहीं चलना चाहिए कि मैं तुम्हारे पूर्व जन्म की प्रियासी शिखा हूँ, वरना वह मुझे अपने तांत्रिकों से किसी मटके में कैद करा देंगे। वहाँ जादू टोने भी बहुत चलते हैं। रही भाषा की बात, उसके लिए तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि वे हिंदी अच्छी बोलते हैं, जानते बोलने और जानते हैं। फिर कबीले का सरदार जोड़ो मुझे देखकर यह भी जान जाएगा कि मैं दूसरा जन्म लेकर उसके पास आया हूँ। बिल्कुल, लेकिन अब देर ना करो और जल्दी से कपड़े बदल लो, हमें अभी पैदल ही काफ़ी दूर दूरी तय करनी है। भोर होने में कुछ ही समय बाकी है। विचित्र घाटी हम दोपहर तक ही पहुँच पाएँगे। अभी लो डार्लिंग, मैं अभी तैयार होकर राजकुमार कारू बन जाता हूँ। बॉन्ड कपड़े बदलने लगा। शिखा और उसके साथी ड्रेस चेंज करने के साथ साथ मेकअप भी करने लगे। यह आत्माओं को मेकअप करने और ड्रेस चेंज करने की क्या ज़रूरत पड़ गई? चक्कर कुछ समझ से बाहर है। चलिए दोस्तों, इस कॉमिक्स का पहला भाग यहाँ समाप्त करते हैं। मिलते हैं इसके दूसरे भाग में। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी कॉमिक्स प्रस्तुत करते रहें और आप इंजॉय करते रहें। चलिए मिलते हैं फिर ऐसे इसके दूसरे भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद। विदा।